नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और इस वीडियो में हम जो है बात करने वाले हैं बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के जो पीजी के एग्जामिनेशंस होने वाले हैं अभी आने वाले सत्र में, और जो सत्र चल रहे हैं उनके वो कब कब होंगे और उनके एग्जामिनेशन कब कब होंगे। साथ ही हम बात करेंगे जो नए आवेदन लिए जा रहे हैं 2023 से 25 सेशन के लिए पीजी के लिए, जो भी स्टूडेंट जो है अभी अप्लाई किए हैं उनका मेरिट लिस्ट को लेकर के भी हम बात करेंगे, किनका एडमिशन हो पाएगा किनका नहीं हो पाएगा और आपके पास बेटर अल्टरनेटिव्स क्या है, ये भी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। पहले हम एग्जामिनेशन को लेकर के बात कर लेंगे, उसके बाद जो अभी एडमिशन होने वाले हैं उसको लेकर के बात करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करने की कोशिश करिएगा अपने दोस्तों के बीच तक। ClickToday जो है आपको हमेशा अपडेटेड रखेगा। तो देखिए, सबसे पहले तो बात करते हैं अभी आपके M A, M S C, M com के जो अभी जो सेमेस्टर चल रहे हैं। तो देखिए 22 से 24 का जो है अभी फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट आ चुका है, इनका सेकेंड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन होना है। तो जो भी 22 से 24 में है पीजी में, M A, M S C, M com में, तो उनका जो है सेकेंड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन 12 फरवरी से शेड्यूल किया गया है। 12 फरवरी से शुरू हो जाएगा। अगर 12 फरवरी को नहीं भी होता है तो डिले होकर के मान के चलिए कि फरवरी के अंत तक जाएगा, नहीं तो मार्च में आपका जो है परीक्षा लिया जाए। और फिर यहीं पे बताया गया कि जो रिजल्ट है वो 25 मार्च को जो है जारी कर दिया जाएगा। हालांकि जो डेट्स दिए गए हैं उस पर आप डायरेक्टली एकदम आंख बंद करके भरोसा नहीं कर सकते कि इसी डेट से एग्जामिनेशन आपका होगा। लेकिन मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, बिहार यूनिवर्सिटी जिस रफ्तार से फ़िलहाल चल रही है उसके अकॉर्डिंग हम ये भी कह सकते हैं कि जो सेकेंड सेमेस्टर का आपका एग्जामिनेशन है वो अगले महीने हो सकता है। 12 से नहीं तो भले 20 फरवरी से या फिर 21 फरवरी से आपका एग्जामिनेशन हो सकता है। आपके जितने भी एग्जामिनेशन होते हैं वो आपको पता ही है यूनिवर्सिटी में होते हैं और यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट्स में होते हैं, तो फिर आपको इसमें जो बी एस ई बी का जो एग्जामिनेशन होगा ट्वेल्थ और टेंथ का, उससे लेना देना नहीं रह जाता है। तो आगे आने वाले टाइम में जो अपडेट होगा वो आपको ClickToday चैनल पे देखने को मिल जाएगा, साथ ही हमारे वेबसाइट पे भी ClickToday पे देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अभी देखिए 22 से 24 का ही जो है थर्ड सेमेस्टर का भी बताया गया है, M A, M S C, P G का जो एग्जामिनेशन है वो कब होगा, 20/5 को जो है 2024 को आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा। मई में एग्जाम और जून में आपका रिजल्ट, ऐसा जो है बताया जा रहा है। हालांकि इसके बाद अगर देखें तो 2022 से 24 सेशन का फोर्थ सेमेस्टर का एग्जामिनेशन जो है अगर देखें तो 15 जुलाई से कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल रहा है। फिर जो है जुलाई के बाद अगस्त में आपका रिजल्ट भी निकल करके आ जाएगा, आपका पीजी फाइनल हो जाएगा इसी ईयर में। ठीक है, इसके बाद जो नए सेशन में जिनका एडमिशन होगा उनका फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जामिनेशन भी अगले महीने होगा। तो जिनका भी नामांकन होगा, नामांकन प्रक्रिया ज़्यादा से ज़्यादा 12 दिन तक चलेगा, 12 से 15 दिन मान के चलिए मैक्स टू मैक्स चलेगा, और 20 दिन भी हो सकता है। जो डेट दिया है इस पर तो हम रिले नहीं करेंगे 23 से 25 सेशन में, कारण ये है कि इनका थोड़ा डिले हो सकता है, तो मार्च में भी आपका एग्जाम शेड्यूल हो सकता है। तो पीजी फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जामिनेशन जो होगा 23 से 25 सेशन में, जो अभी एडमिशन लेंगे उनका जो है मार्च तक में एग्जामिनेशन जो हो जाएगा फर्स्ट सेमेस्टर का।
रिजल्ट जो है मार्च के बाद अप्रैल वगैरह में देखने को मिल सकती है, ठीक है। वहीं पे आपका सेकेंड सेमेस्टर का एग्जाम का दिया हुआ है छः पाँच दो हज़ार चौबीस को। तो चलिए पहले तो पहला सेमेस्टर का एग्जामिनेशन हो जाए, उसके बाद की बात हम बाद में ही करेंगे। तो फिलहाल तो ये देखने को मिल गया कि पीजी में जो नए सत्र में नामांकन लेंगे उनका परीक्षा जो है अगले महीने के अंत तक शुरू करवा दिया जाएगा। अगले महीने के अंत तक नहीं भी होता तो मार्च में ज़रूर हो जाएगा, ठीक है। आगे जो अपडेट होगा वो तो हम आपको बताएंगे। अब चलिए बात करते हैं कि नाम आने के आपके कितने चांसेस हैं, क्योंकि कट ऑफ इस बार बहुत ज़्यादा हाई जाने वाला है। और कारण ये है कि बिहार विश्वविद्यालय इस बार पोर्टल को काफ़ी दिन तक जो है खोल करके ऐसे ही रखी हुई है, आवेदन पे आवेदन जो है प्राप्त कर रही है। पीजी में जो है दाखिले के लिए जो है विषयवार सीट की जो है संख्या जारी कर दी गई है। यहाँ पे पीजी की जो है एक सीट पर जो है दो विद्यार्थी का जो है दावेदारी है। पहले जैसा कि पूर्व में आपने रिपोर्ट पाया था कि सात हज़ार ही सीटें हैं पीजी में, अभी इसे बढ़ा करके ग्यारह हज़ार तीन सौ छियालीस सीट कर दिया गया है। देखिए ग्यारह हज़ार तीन सौ छियालीस सीट के लिए जो है आए हैं कुल बाईस हज़ार आठ सौ इकतीस आवेदन। इतिहास में सबसे ज़्यादा आवेदन है, इकतीस सौ पैंतालीस आवेदन आए हैं और सीट केवल जो है आपको ग्यारह सौ छिहत्तर ही है। यहीं पे आप चलिए पूरे रिपोर्ट के ऊपर जो है नज़र डालते हैं। बीआरएबीयू में जो पीजी की एक सीट पर जो है नामांकन के लिए जो दो विद्यार्थी की दावेदारी है। बीबी प्रशासन ने जो है गुरुवार को पीजी में जो दाखिल के लिए जो है विषयवार सीट की जो है संख्या जारी की है। पीजी की जो है ग्यारह हज़ार तीन सौ छियालीस सीट के लिए जो है कुल बाईस हज़ार आठ सौ इकतीस आवेदन जो है आए हैं। सबसे ज़्यादा आवेदन इतिहास के लिए जो है प्राप्त हुए हैं। इतिहास विषय में जो है ग्यारह सौ छिहत्तर सीटें हैं, पर नामांकन के लिए जो है इकतीस सौ पैंतालीस विद्यार्थी ने जो है आवेदन जमा किए हैं, यानी ऑनलाइन जो है फॉर्म फिल किए हैं। डीएसडब्ल्यू प्रोफेसर अभय कुमार सिंह ने जो है बताया है कि बीवी प्रशासन जल्दी जो है पीजी की जो है मेरिट लिस्ट जारी करेगा। बता बताया है कि कोटि वार मेरिट लिस्ट जो है जारी किया जाएगा, यानी कि आपका जो रिजर्वेशन कैटेगरी होगा, आ, फिर जो है यहाँ पे वार्ड का कैटेगरी होगा, तो उन सारे के अकॉर्डिंग ही जो है आपका मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। बीआरबी में जो भोजपुरी में चौबीस सीट है और इस बार से ही भोजपुरी की पढ़ाई हो रही है, चौबीस आवेदन प्राप्त भी हो गए हैं। और यहीं पे बताया गया कि भोजपुरी में जो है इस सत्र से जो है पीजी की पढ़ाई शुरू हुई है, एलएस कॉलेज में इसकी पढ़ाई होगी। वही जो है बांग्ला में जो है देखने को मिला है कि बांग्ला में बत्तीस सीट के लिए जो है सात और पर, पर्शियन के लिए जो है छप्पन सीट के लिए जो है बारह आवेदन जो है प्राप्त हुए हैं। मैथिली की जो है अस्सी सीट के लिए जो अड़तीस विद्यार्थियों ने जो आवेदन किए हैं और ऐसे में जो है इन विषय में जो है अधिक से अधिक सीट खाली रह जाएगी। और ये मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी कि एमए के लिए जो है चौदह हज़ार एक सौ पचपन आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। और एमएससी के लिए यानी कि साइंस से जो स्टूडेंट जो डायरेक्टली एमएससी में जंप करेंगे उनमें जो है छः हज़ार चार सौ चौदह विद्यार्थियों ने जो आवेदन किए हैं। यहीं पे चलिए कुल ब्यौरा ले लेते हैं। साइंस के चार विषय में जो है आपको सोलह सौ बत्तीस सीटें हैं और आवेदन जो है चार हज़ार सात सौ नौ प्राप्त हुए हैं। विज्ञान के जो है चार विषय में जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी और जूलॉजी में जो है सोलह सौ बत्तीस सीटें हैं और इन विषय में जो है चार हज़ार सात सौ नौ आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। ऐसे में जो है साइंस के जो है विषय में तीन हज़ार सतहत्तर विद्यार्थी दाखिल से जो है वंचित हो जाएंगे। कॉमर्स में भी जो है ग्यारह सौ विद्यार्थी दाखिल से वंचित हो जाएंगे। आर्ट्स के भी जो है कई विषय में जो है विद्यार्थी दाखिले से जो है वंचित हो जाएंगे। पीजी में जो है 2023 से 25 के लिए जो है बढ़ाई गई है 4000 सीटें, यानी कि अभी जो है सीटों को और बढ़ाया गया है। तो पहले 7000 था, फिर सीटों को 7000 कुछ था, उसके बाद सीट को बढ़ाया गया, 4000 सीट और ऐड ऑन किए गए। तो आपको जो है देखने को मिला है ग्यारह हज़ार तीन सौ छियालीस सीट कुल है। इस पे जो आवेदन अभी तक के जो बाईस हज़ार आठ सौ इकतीस प्राप्त हो चुके हैं। मेरिट लिस्ट आपका जो है जैसा कि बताया जा रहा है कि अगले हफ्ते में जारी किया जा सकता है, यानी कि अगले हफ्ते फरवरी आ ही जाएगा। आपको अभी ख़त्म ही होने वाला है जनवरी, तो हो सकता है फरवरी के माह में भी आपको देखने को मिले मेरिट लिस्ट, या फिर जनवरी ख़त्म होते होते इकतीस जनवरी तक आपको पहला मेरिट लिस्ट देखने को मिलेगा, जिसका सबसे ज़्यादा हायर कट ऑफ जाने वाला है। यहाँ पे बता दें, अंत में बताया गया है कि B R B B B में जो है पीजी सत्र दो हज़ार तेईस से पच्चीस के लिए जो है चार हज़ार सीट बढ़ाई गई है। पिछली बार तक जो है पीजी में जो है सात हज़ार सीटें थी, इस बार जो है सात नए कॉलेज में जो है पीजी की पढ़ाई शुरू होने के बाद जो है चार हज़ार सीट जो है बढ़ा दी गई है। हालांकि सीट बढ़ने के बाद भी जो है आवेदन करने वाले अधिक है, अधिक विद्यार्थी हैं, जो कि बहुत लोगों का इसमें दाखिला नहीं हो पाएगा। अब आप देखिए कि आपका परसेंटेज कितना आया है, क्योंकि अगली बार से विश्वविद्यालय प्लान कर रही है एंट्रेंस एग्जाम लेकर के जो है एडमिशन वगैरह लेने का, या फिर सी यू ई टी पी जी को अडॉप्ट कर लेगी अगले सेशन से। अब देखना रहेगा कि आगे क्या बदलाव होते हैं और कैसे नियम लागू किए जाते हैं। फिलहाल मेरिट लिस्ट आएगा पहला, उसमें ही दिख जाएगा कि बाकी और कितने स्टूडेंट्स के चांसेस हैं। तीन मेरिट लिस्ट निकाले जाएंगे, हम आपको पहले कह दे रहे हैं। तीन मेरिट लिस्ट में अगर आपके नाम नहीं आते हैं, स्पॉट एडमिशन में अगर सीट बचता है, हालांकि उम्मीद नहीं है कि स्पॉट एडमिशन के लिए आपके पास सीट अवेलेबल रहेगा, तो फिर आप भूल जाइए। आप सी यू ई टी पी जी का फॉर्म अभी के अभी भर लीजिए, यही एकमात्र अल्टरनेटिव है आपके पास। सी यू ई टी पी जी का फॉर्म भरिए, आप M A, M S C, B Ed जो भी करना चाहते हैं उसके लिए फॉर्म भरिए, एंट्रेंस एग्जामिनेशन दीजिए, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा आपका, एन टी ए की तरफ से कंडक्ट होगा। उसमें अगर आपको अच्छे मार्क्स आ जाते हैं फिर आपको central university, Motihari university, Mahatma Gandhi university में पढ़ने का मौका मिलेगा। फिर देश के किसी भी अदर यूनिवर्सिटी में भी नामांकन लेने का मौका आपको प्राप्त होगा। ये पूरा जानकारी आपको आप पीजी के एडमिशन के ऊपर रिपोर्ट दे दिया गया है। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।